Hi Sakhis, welcome back to my channel. यहाँ पे मैं एक बेबी के शॉर्ट Haircut करूँगी। समर्स आ गई है और आप लोगों की डिमांड थी शॉर्ट हेयर कट्स की। तो यहाँ पे इनकी मदर बता रही हैं कि इनके कितने छोटे बाल करने हैं, यानी कि मुझे बहुत छोटे बाल करने हैं इनके। इनको बॉब लुक चाहिए, ब्लंट या बॉब सा लुक चाहिए जो कि बिल्कुल कान के नीचे थोड़ा सा नीचे आए। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से वाटर स्प्रे कर लिया है और उसके बाद Haircut करूँगी। थोड़ा डिफरेंट टाइप से यहाँ पे कटिंग किया है मैंने। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा और बताइएगा कि ये कटिंग आपको कैसी लगी। ये काफ़ी पहले की वीडियो है, जैसा कि आपको देखने से लग रहा होगा। जब मैंने शुरू शुरू में वीडियो डालना शुरू किया था तभी का वीडियो है ये, और ये वीडियो मेरे पास पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा कि चलो इसको एडिट करके डालती हूँ। थोड़ी सी वीडियोग्राफी में थोड़ी सी शायद प्रॉब्लम लगेगी आपको, लेकिन आप उसको थोड़ा सा एक्सक्यूज़ कर देना। और अब देखते हैं कि Haircut कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ईयर टू ईयर वाले बालों को ना सेपरेट कर लिया है। ईयर के पीछे से मैंने पार्टिंग करी है और ईयर टू ईयर वाले बालों को सेपरेट कर लिया है। बैक के बालों से कॉम करते हुए मैं कटिंग को स्टार्ट करूँगी। तो ये देखिए बाल पूरे गीले हो चुके हैं और गीले करने के बाद कट, शॉर्ट हेयर कटिंग तो मैं गीले करके ही करती हूँ, ड्राई कट करने की जिम्मेदारी नहीं लेती मैं। शॉर्ट Haircut जो होते हैं वो काफ़ी फाइन तरीके से तरह तरीके से काटना होता है, इसलिए हेयर को गीला करना पड़ता है और अच्छी तरह से गीला करना पड़ता है, तभी हेयर कटिंग अच्छी हो पाती है। तो यहाँ पे बालों को अच्छी तरह से गीले करने के बाद, पूरे बालों को टैंगल फ्री करने के बाद मैं बालों को ट्विस्ट कर रही हूँ। कैसे कर रही हूँ ये मेरे हाथों को देख के आपको समझ आ गया होगा। और अब मैं यहाँ से कट कर दूँगी। तो ऐसा करने से क्या होगा कि बैक नेप एरिया के बाल थोड़े शॉर्ट आएंगे और कानों के पास वाले बाल थोड़े से लंबे होंगे, ठीक है। तो इनके बालों की जो कटिंग है वो ए लाइन की ही है, हल्की सी ए लाइन वाली कटिंग है। यहाँ पे मैं नोचिंग कर रही हूँ जिससे कि बालों के एजेस थोड़े से शार्प हो जाएं। और इस तरह से थोड़ा सा कटिंग किया है मैंने, तो पीछे हल्के हल्के से लेयर्स आएंगे, स्टेप्स आएंगे हल्के हल्के से, जिसको कि मैं बाद में ठीक करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से बाल आए हैं, थोड़े से बैक के बाल देखिए थोड़े से छोटे हैं और लेयर्स आ गए हैं, और आगे के बाल थोड़े से लंबे हैं। अब यहाँ पे क्या करना है कि जो बाल ज़्यादा अनइवन लगे उसको हाथों में ले लेके मैंने कट कर दिया है। जो ज़्यादा अनइवन से बाल हैं, यानी थोड़े लंबे जो बाल निकल रहे हैं, उसको मैंने हाथों में ले ले करके कट कर दिया है। ये बैक के बालों की कटिंग कर रही हूँ मैं, फ्रंट के बालों की कटिंग मैं बाद में करूँगी। तो इस तरह से देखिए कि बेबी के बाल बहुत ही छोटे हो गए और अभी थोड़े से और छोटे होंगे।
इस तरह से पहले बालों को एक इवन सा लुक दे दिया है थोड़े थोड़े बालों को कट करके एक इवन सा लुक दे दिया है। उसके बाद बालों में हल्के हल्के से नीचे मैं स्टेप्स डालूँगी जो कि अच्छे लगेंगे इनके ऊपर। आपने देखा बेबी के बाल बड़े गोल्डन सुनहरे टाइप के थे। <laughs> सबके बालों का कलर अलग अलग होता है, कईयों के तो बाल बड़े ब्लैक होते हैं, पर इनके बाल गोल्डन सुनहरे टाइप के हैं। अब मैं हल्के हल्के से नीचे स्टेप्स दे रही हूँ। हाथों को ज़्यादा उठाना नहीं है यहाँ पे, हल्के हल्के से स्टेप्स देना है जिससे कि नीचे बालों में वॉल्यूम बहुत ज़्यादा लगेगा। यानी कि अगर वॉल्यूम में वॉल्यूम देना हो तो आप इस तरह से कटिंग कर सकते हैं, जिस तरह से यहाँ पे मैं कर रही हूँ। बड़े आराम से हल्के हल्के हाथों से बालों को इस तरह से उंगलियों में तिरछा पकड़िए और हल्के हल्के से काटिए। ज़्यादा नहीं काटना है क्योंकि हमने लेंथ तो पूरी निकाल दी है, बस अब सेट कर रहे हैं, शेप दे रहे हैं बालों को। तो इस तरह से बालों को अच्छी तरह से धीरे धीरे करके पूरे बालों में इस तरह से हल्के हल्के से नीचे से स्टेप्स दे लेने हैं आपको। हल्के, बहुत हल्के स्टेप्स आएँगे। स्टेप्स क्या आएँगे, वो बालों में एक वॉल्यूम सा आ जाएगा, जो कि पतले बाल हैं तो अच्छी सी वॉल्यूम ऐड हो जाती है तो अच्छी लगती है कटिंग। और ऐसा करते समय आप क्लाइंट का सर जो है, हेड जो है, थोड़ा सा डाउन करवा लीजिए। छोटे बालों की बहुत सारी कटिंग के वीडियोस अपलोड है मेरे चैनल पे, आप जाकर देख सकते हैं। Bob blunt, A line bob, A line blunt और ग्रेजुएटेड बॉब, ग्रेजुएटेड ब्लंट, सारे मैंने कटिंग करके डाले हुए हैं। बॉय कट भी हैं एक दो। तो आप दो चार मतलब छोटे बालों की दस पंद्रह मेरी कटिंग होगी। आप मेरे प्लेलिस्ट में कटिंग पे जाके देख सकते हैं, हर तरह की कटिंग वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो ये भी कटिंग मुझे अच्छी लगी थी, पता नहीं मैंने क्यों नहीं डाला था इसको, ये कटिंग मुझे पसंद आई तो मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। वैसे भी शेयर करने के लिए कुछ खास है नहीं, अभी पार्लर बंद चल रहे हैं। और अब मैंने आगे के ईयर टू ईयर वाले बालों को खोल दिया है, तो हल्का सा यहाँ भी ए शेप दूंगी मैं बालों को। ज़्यादा ए शेप नहीं दिया है क्योंकि इन्होंने आगे से फ्लिक्स भी ले रहे हैं इनको, फ्लिक्स लेने से फिर ए शेप का लुक नहीं रह जाता है। तो मैंने हल्का सा ए लाइन दिया है इनको, हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा ए लाइन दिया है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा था। इस तरह से हाथों में बालों को ले ले करके हाथों की उंगलियों को हल्की सी तिरछी रखनी है और इस तरह से कटिंग कर देना है। तो इस तरह से एक एक तरफ के ईयर टू ईयर बालों की कटिंग हो गई है। अब हम दूसरी तरफ करेंगे और बालों को कंघी करते चले जाना है। जहाँ आपको छोटे बड़े बाल दिखाई दें वहाँ कैंची से काट देना है। अब देखिए कोम करने से यहाँ छोटे बड़े बाल नज़र आ रहे थे तो इसको मैंने कैंची से कट कर दिया।
और एक बार कानों के पीछे वाले बालों को अच्छी तरह से निकाला है मैंने और अब थोड़ा भी जो अनइवन लगेगा उसको मैं कट कर दूँगी। कटिंग में थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे आप तो आपकी कटिंग भी बहुत अच्छी होगी और आप मेरे वीडियोस के में पड़े हुए कटिंग से बहुत सारी कटिंग सीख सकते हैं। मैंने बहुत डिटेल में हर चीज़ बताया हुआ है मैंने और मेरी आईब्रोज़ की वीडियो को देख करके भी आईब्रोज़ भी सीख सकते हैं। बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स दिए मैंने। अब आगे के बालों को मिलाकर मैंने कट कर लिया है थोड़ा सा और जिससे कि इक्वल हो जाए और अब पीछे से इधर तरफ़ के मतलब दूसरे ईयर टू ईयर वाले बालों को मैं सेट कर रही हूँ। वॉइस ओवर करना पड़ता है और साउंड डालना मुश्किल हो जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा साउंड साउंड आता रहता है जो कि बहुत डिस्टर्ब करता है, इसलिए वॉइस ओवर ही करना पड़ता है। ओरिजिनल साउंड डालना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इस तरह से सारे बाल कट गए और अब दोनों बालों को, आगे के दोनों बालों को मैंने चेक कर लिया कि छोटे बड़े हैं कि नहीं तो इक्वल थे पूरे बाल। अब अच्छी तरह से कॉम करा है तो थोड़े से बाल निकल रहे हैं, इसको मैं कैंची से हटा दूँगी। तो अब ये बाल हो गए, आगे आगे पीछे सारे बाल हो गए। अब अब इन्होंने फ्लिक्स लेना है आगे से, जो कि साइड पार्टिंग से चाहिए इनको। तो उसके लिए फ्लिक्स के लिए फिर हम थोड़ा सा और बालों को, आगे के बालों को थोड़ा सा और काटेंगे। छोटे बालों की कटिंग आप बार बार कॉम कर करके देख लें, क्योंकि छोटे बालों की कटिंग में जो होते हैं ना, नीचे नीचे से बाल निकल निकल कर आते हैं तो अच्छी तरह से कॉम करके पूरी तरह से आप जब सेटिस्फाइड हो जाए, तभी आप बालों को छोड़ें। और इस तरह से मेरे बाल भी पूरे कंप्लीट हो गए हैं और अब मैं फ्लिक्स काटूँगी आगे की। फ्लिक्स फ्लिक्स के लिए आगे मैं पार्टिंग कर रही हूँ आगे के बालों को और सेंटर पार्टिंग कर लिया पहले मैंने। इन्होंने साइड पार्टिंग करनी है तो अब मैं साइड पार्टिंग करूँगी टेलकॉम की सहायता से मैं यहाँ पे साइड पार्टिंग करूँगी और अब मैं राइट साइड वाले बालों को कट करूँगी। तो आईब्रोज़ के आर्क से वहाँ से बाल उठाया है मैंने और उसको लेकर मैं आगे की ओर आई हूँ। आगे की ओर आने के बाद मैं स्लाइडिंग मीटर से थोड़ा सा बाल जितनी लेंथ होनी चाहिए उतना कट कर दूँगी। तो इस तरह से स्लाइडिंग मेथड से आगे के बाल मैंने काट दिए हैं और अब आगे के बालों में भी हल्के हल्के से स्टेप्स डालूँगी, जिससे कि वो आगे बिल्कुल सेट हो जाए। तो पहले थोड़ा उठाया मैंने, फिर थोड़ा सा और उठाया है बालों को और उसके बाद बिल्कुल उठाते हुए यानी 180 डिग्री पे इसको कट कर दिया है मैंने। तो इससे आगे के फ्लेक्स बहुत ही सुंदर आ जाएँगे। और अब अब मैं दिखाती हूँ इनके बालों का फाइनल लुक। तो अब देखिए ये बाल पूरे कट गए हैं, बगैर ड्रायर किए हुए बाल इनके ऐसे लग रहे हैं। अच्छी तरह से कॉम करना पड़ रहा है क्योंकि बाल गोल्डन है और बाल थोड़े उलझ से रहे हैं, थोड़ी सी ड्राइनेस है बालों में, जिससे कि बाल थोड़े से उलझ से रहे हैं। तो इसको अब मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ।
तो ये है इनके बालों का फाइनल लुक और अब इसमें मैं ड्रायर लगा के आपको दिखाऊंगी तो आपको पता चलेगा कि Haircut कैसे हुए हैं। तो ये देखिए इनके फ्रंट का लुक है ये, जो कि फ्लिक्स आए हैं, जो मैंने फ्लिक्स लिए थे। और अब देखिए इनके बैक का लुक, ये रह रहा इनके बैक का लुक। शायद क्लोज़ कर दिया है कैमरा मैंने ज़्यादा, थोड़ा दूर से ये ज़्यादा पता चलता, बट फिर भी पता चल रहा है। तो ये रहा इनके फ्रंट का लुक, बहुत ही प्रिटी लग रही है ये। और थोड़ा सा कानों के थोड़े से नीचे तक ये बाल आए हैं। तो वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, love you all.